प्रदेश में बिजली संकट के साथ ट्रांसफार्मर की शॉर्टेज के बाद अब बिजली कंपनियाँ जागी। अफसर खराब ट्रांसफार्मर के बदलने में जुट गए हैं। तीनों डिस्कॉम में दो सिंगल फ़ेज़ व थ्री फ़ेज़ के ट्रांसफार्मरों की सप्लाई हुई है। इससे जले व खराब हुए ट्रांसफार्मरों को प्राथमिकता से बदला जा रहा है। इसके साथ ही नए कनेक्शन जारी करने का दावा भी किया जा रहा है। rajasthan डिस्कॉम्स के अध्यक्ष भास्कर सावंत ने बताया है कि 6 सितंबर को आयोजित बैठक में rajasthan ट्रांसफार्मर मैन्युफैक्चरर्स एसोसिएशन के प्रतिनिधियों ने आश्वस्त किया था कि गारंटी पीरियड में रिपेयरिंग वाले व नए ट्रांसफार्मर की सप्लाई में शीघ्र ही तेजी लाएँगे। अब आरटीएमए ने तीनों डिस्कॉम को दो सिंगल फ़ेज़ व थ्री फ़ेज़ के ट्रांसफार्मर की सप्लाई की है। इनका उपयोग जले व खराब ट्रांसफार्मर को बदलने में किया जा रहा है। उन्होंने बताया है कि डिस्कॉम की ओर से ट्रांसफार्मर सप्लाई करने वाली कंपनियों को किए जा रहे भुगतान की स्थिति में पहले से काफी सुधार हुआ है और प्रयास किए जा रहे हैं कि सभी ट्रांसफार्मर सप्लाई करने वाली कंपनियों को 31 अगस्त तक की बकाया राशि का भुगतान कर दिया जाए। विभाग के अफसरों का तर्क है कि उपभोक्ताओं की ओर से निर्धारित लोड से अधिक का उपयोग करने से लोड का दबाव बढ़ रहा है, जिससे पिछले कुछ समय से ट्रांसफार्मर जलने की दर में बढ़ोतरी हुई है। डिस्कॉम्स के अध्यक्ष ने जनता से अपील की है कि लगातार बढ़ रही डिमांड के मद्देनजर बिजली के उपभोग को नियंत्रित कर डिस्कॉम का सहयोग करें। इससे प्रदेश के कृषि व घरेलू विद्युत उपभोक्ताओं को सुचारू विद्युत आपूर्ति की जा सके।